MA FINAL समाजशास्त्र paper first theoretical perspectives in sociology. इसको हिंदी में कहते हैं समाजशास्त्र में सैद्धांतिक परिप्रेक्ष्य। क्वेश्चन आंसर सिक्स। तो यहाँ पे देखते हैं क्वेश्चन नंबर सिक्स है यहाँ पे, सामाजिक संरचना के संबंध में पार्सन्स के विचारों की विवेचना कीजिए। तो इसका आंसर है टॉलकट पार्सन्स ने सामाजिक संरचना को परस्पर संबंधित संस्थाओं, अभिकरणों तथा सामाजिक प्रतिमानों की विशिष्ट व्यवस्था के रूप में परिभाषित किया है। सामाजिक संरचना व्यक्तियों की स्थितियों और भूमिकाओं की व्यवस्था है। सामाजिक संरचना का स्थायित्व और निरंतरता नैतिक नियमों के पालन में निहित है। प्रत्येक समाज का एक आदर्शात्मक प्रतिमान होता है, जिसके अनुसार सदस्यों के व्यवहार करने की आशा की जाती है। इस प्रतिमान के आधार पर लोगों की क्रियाओं का मूल्यांकन किया जाता है और उसके अनुसार उन्हें संरचना में ऊँची या नीची स्थिति प्राप्त होती है। संक्षेप में पार्सन्स ने सामाजिक संरचना के निम्न चार तत्वों का उल्लेख किया है। हेडिंग नंबर वन, उपसमूह। उपसमूह सामाजिक संरचना का सबसे महत्वपूर्ण तत्व है, जो किसी समाज के स्वरूप और आकार को निश्चित करता है। समाज के सदस्य अनेक समूहों और उपसमूहों में विभाजित रहते हैं। उनकी क्रियाओं और विचारों का आदान प्रदान इन उपसमूहों में ही होता है। ये उपसमूह ही व्यक्ति की स्थिति और भूमिका में केंद्रित होते हैं। समाज यदि सामाजिक संबंधों की व्यवस्था है तो उपसमूह उन संबंधों का आधार है। संबंधों की स्थापना में उपसमूहों का निर्माण होता है और ये उपसमूह विभिन्न सामाजिक संबंधों को स्थायित्व और निरंतरता प्रदान करते हैं। सामाजिक संरचना एक प्रक्रियात्मक व्यवस्था भी है। भिन्न भिन्न उपसमूहों प्रक्रियात्मक आधार पर एक दूसरे से संबंधित है। दूसरे शब्दों में विभिन्न उपसमूह सामाजिक संरचना के अस्तित्व और स्थायित्व के लिए अनेक प्रकार की आवश्यकताओं को पूर्ति करते हैं। उपसमूहों की व्यवस्थित क्रियाशीलता ही सामाजिक संरचना को व्यवस्थित रखती है। वास्तव में सामाजिक संरचना का प्रत्यक्ष स्वरूप या बाह्य आकार उपसमूहों के माध्यम से ही प्रकट होता है। पार्सन्स ने मानव मानव कर्ताओं ह्यूमन एक्टर्स को सामाजिक संरचना का मूल आधार माना है। परंतु कर्ताओं का अस्तित्व उनकी क्रियाओं से है। ये क्रियाएँ शून्य में संपन्न नहीं की जाती हैं। मनुष्य की अंतिम क्रियाओं के क्षेत्र उपसमूह है। अतः उपसमूहों के अभाव में अनेक व्यक्ति तो विद्यमान हो सकते हैं, परंतु अंतःक्रिया में संलग्न और निश्चित आदर्शों के अनुसार क्रिया करने वाले कर्ता विद्यमान नहीं हो सकते। किसी भी कर्ता की कल्पना किसी समूह को सदस्य के संदर्भ में ही की जा सकती है। अतः सामाजिक संरचना के निर्माण में जहाँ भिन्न भिन्न स्थितियों में विभाजित व्यक्तियों का महत्व होता है, वहीं छोटे बड़े परिवारों और नातेदारी समूहों का, ऊँची नीची स्थितियों वाले समूह का, आर्थिक और राजनीतिक समूहों का तथा सांस्कृतिक, धार्मिक और व्यवहारिक उपसमूहों का भी महत्व है। इस प्रकार के समूह और उपसमूहों के जटिल जाल से सामाजिक संरचना का निर्माण होता है। हेडिंग नंबर टू, स्थितियाँ और भूमिकाएँ। भूमिकाएँ सामाजिक संरचना का दूसरा महत्वपूर्ण तत्व है, जो स्थिति का क्रियात्मक पक्ष होता है। जब हम कर्ताओं का अध्ययन करते हैं तो हमें उनकी अंतःक्रिया पर विचार करना पड़ता है। अंतःक्रिया व्यक्तियों की स्वेच्छा और स्वतंत्र प्रेरणाओं प्रेरणाओं का परिणाम नहीं है। कर्ता एक दूसरे के साथ व्यक्तियों के नाते नहीं बल्कि स्थिति संबंधों के आधार पर संपर्क करते हैं। उनकी पारस्परिक क्रिया पूर्व निश्चित और उपेक्ष अपेक्षित होती है। सामाजिक संरचना में दो प्रकार का विभाजन होता है। प्रथम तो यह भिन्न भिन्न स्थितियों में बटी रहती है और दूसरे यह अनेक ऊँची ऊँची स्थितियों में भी विभाजित होती हैं। ये स्थितियाँ व्यक्तियों के अधिकारों और उत्तरदायित्वों की व्याख्या करती हैं। इन अधिकारों और उत्तरदायित्व के संदर्भ में ही अनेक कर्ता परस्पर संपर्क करते हैं और अंतःक्रिया में संलग्न होते हैं। इस प्रकार संरचना का निर्माण करने वाले कर्ता स्थितियों और भूमिकाओं को अमूर्त व्यवस्था के रूप में समझा जा सकता है। स्थिति और भूमिका परस्पर आश्रित हैं। स्थिति के अभाव में भूमिका की कल्पना नहीं की जा सकती तथा भूमिका के बिना स्थिति की। भूमिकाएँ मानवीय क्रिया को आदर्शात्मक अभिव्यक्ति है। यदि उपसमूह सामाजिक संरचना का मूर्त आधार है तो भूमिकाएँ उसके अमूर्त पक्ष का निर्माण करती हैं। एक व्यक्ति की जितनी स्थिति स्थितियाँ होती हैं, उनसे संबंधित उसकी अनेक भूमिकाएँ होती हैं। इन भूमिकाओं की जटिल व्यवस्था ही सामाजिक संरचना कहलाती है। नेक्स्ट हेडिंग है यहाँ पे, हेडिंग नंबर थ्री, आदर्श। सामाजिक आदर्श व्यवहार का वह प्रतिमान है जिस समाज के लोग अपने सामाजिक जीवन में अपनाने योग्य समझते हैं और जो उनके आचरण को निश्चित सीमाओं में रहने के लिए प्रेरित करते हैं। सामाजिक संरचना के संगठन के आधार आदर्श ही हैं। आदर्श उपसमूहों के पारस्परिक संबंधों का निश्चय करते हैं और व्यक्तियों की भूमिकाओं की व्याख्या करते हैं। सामाजिक आदर्श जीवन के प्रत्येक पक्ष से संबंधित होते हैं। आदर्श यह स्पष्ट करते हैं कि कौन सी क्रियाएँ अपेक्षित हैं, किस भूमिका का संबंध किस स्थिति में है, किस परिस्थिति में क्या करना चाहिए और क्या नहीं करना चाहिए। आदर्श एक अमूर्त प्रतिमान है जो व्यवहार की सीमाएँ निश्चित करता है। सामाजिक संरचना के दो आदर्श हैं, संबंधात्मक तथा आदेशात्मक।
संविधात्मक आदर्श सामाजिक संरचना के सदस्यों तथा उपसमूहों के कर्ताओं की व्याख्या करते हैं ताकि उनके बीच पारस्परिक संबंधों की व्यवस्था और संतुलन बना रहे। आदेशात्मक आदर्श मनुष्यों और समूहों के व्यवहार का नियंत्रण करते हैं। यह आदर्शों का निषेधात्मक पक्ष है। इस प्रकार सामाजिक आदर्श उपसमूहों और भूमिकाओं की व्यवस्था और निर्देशन करते हैं। इनके अभाव में प्रतिमानित अंतःक्रिया का प्रकटीकरण नहीं हो सकता। प्रतिमानित और नियमित अंतःक्रिया के अभाव में सामाजिक संरचना संतुलित और सुरक्षित नहीं रह सकती। हेडिंग नंबर फोर्थ है यहाँ पे सांस्कृतिक मूल्य। सांस्कृतिक मूल्य सामाजिक संरचना के मौलिक अंग हैं। मूल्य में मापदंड हैं जिनके द्वारा वस्तुओं, विचारों और व्यवहारों की तुलना की जाती है और उन्हें एक दूसरे की तुलना में उचित या अनुचित, अच्छा या बुरा, उपयोगी या कम उपयोगी समझकर स्वीकार या अस्वीकार किया जाता है। सांस्कृतिक मूल्यों को सामाजिक संरचना का भावात्मक पक्ष कहा जाता है। व्यक्ति और समूह का मूल्य के साथ मानसिक लगाव होता है और वे उन्हें हृदय से स्वीकार करते हैं। मूल्यों के विपरीत विचार और भावनाएँ सामाजिक संरचना में असंतुलन उत्पन्न करती हैं। जीवन के विभिन्न पक्षों से संबंधित सांस्कृतिक मूल्य भिन्न भिन्न होते हैं। मूल्यों के द्वारा ही कोई व्यवहार आदर्श के रूप में प्रतिष्ठित हो जाता है। नेक्स्ट हेडिंग है यहाँ पे सामाजिक संस्तरण। सामाजिक संस्तरण के द्वारा व्यक्ति और समूह की ऊंची नीची स्थिति का निर्धारण होता है। स्थिति के आधार पर भूमिकाओं का भी विभाजन हो जाता है। संस्तरण सामाजिक संरचना में असमानता उत्पन्न कर देता है। पार्सन्स ने सामाजिक संरचना के चार प्रतिमानों का उल्लेख किया है, जिनका विवरण निम्न प्रकार है। पॉइंट नंबर, हेडिंग नंबर आ, सार्वभौमिक अर्जित प्रतिमान। यह संरचना प्रतिमान दो प्रकार के आदर्शों और मूल्यों से मिलकर बना, बनता है। इसमें उन समूहों का समावेश होता है जो सार्वभौमिक रूप में पाए जाते हैं, जैसे नातेदारी व्यवस्था, अर्थव्यवस्था आदि। इन सामाजिक संरचनाओं में उन मूल्यों का अधिक महत्व होता है जो व्यक्ति को अपने परिश्रम और योग्यता से अर्जित करने पड़ते हैं। नेक्स्ट हेडिंग है यहाँ पे व सार्वभौमिक प्रदत्त प्रतिमान। इस प्रकार की संरचना में भी सार्वभौमिक मूल्यों की प्रधानता होती है, परंतु इनमें प्रदत्त मूल्यों का महत्व होता है। सार्वभौमिक मूल्यों की प्रधानता होते हुए भी इन संरचनाओं में वे व्यक्ति सफलता प्राप्त करते हैं जो पूर्व निर्धारित और सार्वभौमिक स्वाभाविक रूप से प्राप्त मूल्यों की ओर झुके रहते हैं। परिश्रम, योग्यता और इच्छा से प्राप्त किए हुए गुणों का इन संरचनाओं में अधिक महत्व नहीं होता। पॉइंट नंबर शाह, विशिष्ट अर्जित प्रतिमान।
तो इस प्रकार की सामाजिक संरचना में सार्वभौमिक मूल्यों के स्थान पर विशिष्ट मूल्यों का महत्व बढ़ जाता है। सामाजिक संरचना में परिवार, वंश, गोत्र आदि को महत्व दिया जाता है। नेक्स्ट हेडिंग है यहाँ पे द विशिष्ट प्रदत्त प्रतिमान। यह सामाजिक संरचना विशिष्ट तथा प्रदत्त मूल्यों के मिश्रण से बनती है। इसमें भी रक्त संबंधों और स्थानीय सामुदायिक जीवन को प्रधानता होती है। नैतिक सामाजिक संरचना की प्रमुख अंग माना जाता है तथा व्यक्तिगत गुणों का महत्व अधिक होता है।